हेलो एवरीवन, ये लेक्चर Simple Harmonic Motion का लास्ट टॉपिक DAMPED OSCILLATION का है। DAMPED OSCILLATION इससे पहले सिर्फ और सिर्फ jee main के सिलेबस में ही था, लेकिन jee advanced 2023 ऑनवर्ड्स ये एडवांस में भी इंक्लूड हो गया। तो मुझे लगा कि मैं थोड़ा सा इसको हायर लेवल पर भी पढ़ा देता हूँ। हालांकि मैंने jee main स्पेसिफिकली पहले से पढ़ा रखा है और वो एसएचएम में एट्थ नंबर का लेक्चर होगा। इसी प्लेलिस्ट में आपको आठवें नंबर का वो, अ, लेक्चर आपको मिल जाए। हालांकि मुझे ऐसा लगता है कि वो जो एट्थ लेक्चर बना रखा है उससे भी मेरे ख्याल से एडवांस का सवाल बन जाएगा, बट बच्चे बार-बार रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर ना कुछ और बताओ, तो मुझे लगा कि मैं एक काम करता हूँ कि सारा का सारा जो बेटर डिफरेंशियल इक्वेशन के साथ थोड़ा सा और मैथमेटिकली मतलब थोड़ा सा बढ़िया से सारे सारी बातें और समझा देता हूँ। हालांकि इन दोनों लेक्चर में अगर मैं कहूँगा तो बड़ा पहले उसको अटेंड करें फिर इसको अटेंड करें, लेकिन काफ़ी सारे बच्चों ने DAMPED OSCILLATION अगर हल्का फुल्का पढ़ रखा है तो इस लेक्चर पर डायरेक्ट आ सकते हो, अगर नहीं पढ़ रखा तो पहले एट्थ वाला पढ़ के फिर यहाँ आ सकते हो, मोस्ट प्रोबेबली उससे भी काम बन जाएगा। ये सारे के सारे लेक्चर हम लोगों ने टीम कंपटीशन ऐप पर फ्री में डाल रखे हैं, तो कोई बच्चे को अगर यूट्यूब के अगर डिस्ट्रैक्शन से अगर बचना हो तो आप सीधे बड़ा उस ऐप को डाउनलोड भी कर सकते हो, टीम कंपटीशन, उसमें भी आपको ये वाले सारे सारे लेक्चर मिल जाएंगे। ठीक है, आ, ये लेक्चर मैं फिर से कहता हूँ, जो ऊपर की 1000, 2000 रैंक, 100 रैंक, 200 रैंक वाले बच्चे हैं उनके बड़े काम का है। ये मान के चलें कि DAMPED OSCILLATION में जो भी सवाल आएगा वो बड़े आराम से इस लेक्चर से बन जाएगा। पहले वाले को कुछ आता हो या ना आता हो, कोई खास फर्क नहीं पड़ता। जो, अ, टीचर्स, अ, jee advanced के लिए पढ़ा रहे हैं वो भी ऑफकोर्स अगर उनमें से किसी ने अगर पहले से ना पढ़ रखा हो तो वो बड़ा, वो भी इस लेक्चर से, अ, देख सकते हैं, है ना, और क्लास में पढ़ा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अ, सबसे पहले, अ, डैम्पिंग का मतलब है कि यार किसी तरीके से एम्पलीट्यूड का घटना। किसी तरीके से खास में क्या होगा कि इस पूरे के पूरे अरेंजमेंट में एक ऐसा रेजिस्टिव फोर्स आएगा जो रेजिस्टिव फोर्स लगातार सिस्टम में से एनर्जी को डिसिपेट करता जाएगा, करता जाएगा, करता जाएगा, और जो बॉडी हमारी पहले एसएचएम कर रही थी उस एसएचएम का लगातार एम्पलीट्यूड घटते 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 फाइनली आपकी जो बॉडी है वो रुक जाएगी। This is known as damping. DAMPED OSCILLATION से पहले तक तो हमारे पास जो भी सिस्टम था उसमें सारे के सारे कंजर्वेटिव फोर्सेस थे और उसमें पोटेंशियल काइनेटिक में काइनेटिक पोटेंशियल लगातार कन्वर्ट कर रहे थे और बड़े आराम से इनफाइनाइट टाइम के लिए हमारी बॉडीज ऑसिलेट कर रही थी, इनफाइनाइट टाइम के लिए Simple Harmonic Motion कर रही थी। लेकिन रियल लाइफ में हम जानते हैं कि एयर रेजिस्टेंस का फोर्स हो गया, विस्कस फोर्स हो गया, ऐसे बहुत तरह के जो फोर्स हैं वो लगातार जो ऑसिलेट करने वाले ऑब्जेक्ट है उसमें से लगातार कुछ ना कुछ एनर्जी बाहर डिसिपेट करते रहते हैं और उसके कारण लगातार ऑसिलेशंस घटते रहते हैं। ऑसिलेशंस घटते रहते हैं मतलब एम्पलीट्यूड लगातार घटता रहता है, एनर्जी लगातार घटती रहती है। This process is known as damping. जैसे फॉर एग्जांपल लेट से कि मैंने किसी झूले को ऐसे किसी एच हाइट पर ले जाके छोड़ दिया, तो जब ये झूला यूं जा रहा होगा उस टाइम पर झूले के पास वेलोसिटी इस तरफ होगी और एयर रेजिस्टेंस का फोर्स होगा ऑफ कोर्स वेलोसिटी के अपोजिट। इस कारण से एयर रेजिस्टेंस का पावर आएगा नेगेटिव, वर्क डन आएगा नेगेटिव, और ये जो नेगेटिव वर्क डन है ऑफ कोर्स बेटा इस झूले को वापस से उस हाइट तक नहीं जाने देगा।
जब झूला वापस आ रहा होगा तो झूले के पास वेलोसिटी होगी इस तरफ, एयर रेजिस्टेंस होगा इस तरफ, अगेन एंगल 90 होगा, सो बेटा अगेन एंगल 180 होगा, अगेन पावर नेगेटिव होगा, वर्क डन नेगेटिव होगा, और पूरे रास्ते एयर रेजिस्टेंस का जो वर्क डन है वो नेगेटिव होगा, और जितना उसका वर्क डन नेगेटिव होगा उस सिस्टम की टोटल मैकेनिकल एनर्जी उतनी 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 घटती जाएगी, और वो जो झूला था वो यूँ ऑसिलेट करते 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 एम्पलीट्यूड घटते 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 फाइनली रुक जाएगा। उसके पास पहले लेट से टोटल मैकेनिकल एनर्जी टी थी, अब फाइनल टोटल मैकेनिकल एनर्जी का जीरो है, तो उसकी जो एनर्जी लॉस हुई है टी माइनस जीरो, ये सारे के सारे ऑफ कोर्स किसके बराबर होगी, जो आपका वर्क डन है बाई एयर रेजिस्टेंस या फिर उसके बराबर होगी। पक्की बात है कि एयर रेजिस्टेंस ने माइनस टी वर्क डन किया होगा तो सिस्टम की टोटल मैकेनिकल एनर्जी टी घट गई है। This is known as damping. अब इस डैम्पिंग में कैसे इक्वेशंस बनती हैं, कैसे एम्पलीट्यूड वेरी करते हैं, एक एक बात को हम आराम से इत्मीनान से देखते हैं। मैं एक बात क्लियर कर दूँ कि बेटा थोड़ा आराम आराम से पढ़ाऊंगा तो आप 1.25x पे लेक्चर को देख सकते हो। फॉर एग्जाम्पल बेटा मान लीजिए मेरे पास एक स्मूथ सरफेस है और इस स्मूथ सरफेस पर के स्प्रिंग कांस्टेंट के स्प्रिंग के साथ मैंने एक एम मास का ब्लॉक जोड़ रखा है और ये एम मास का ब्लॉक लेट से बेटा वी वेलोसिटी से जा रहा है। आस पड़ोस में जो एयर है बेटा उसके कारण इस ब्लॉक की वेलोसिटी के अपोजिट डायरेक्शन में एक रेजिस्टिव फोर्स लग जाएगा और अक्सर ये जो रेजिस्टिव फोर्स है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू वेलोसिटी होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू वेलोसिटी होता है, and that is of course बेटा resistive force equals to B into V. Resistive force अगर मैं वेक्टर फॉर्म में लिखूं तो दैट इज ऑफ कोर्स बेटा minus B into V vector. Minus sign ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि वेलोसिटी अगर राइट में है तो रेजिस्टिव फोर्स लेफ्ट में है। बी जो है it is known as damping constant, बेटा it is known as damping constant, और बी की वैल्यू जितनी ज्यादा होगी हम मान के चलेंगे कि डैम्पिंग उतनी ही ज्यादा होगी और हमारे जो ब्लॉक है वो उतनी ही जल्दी वो रेस्ट पे आ जाएगा, डैम्पिंग उतनी ही ज्यादा होगी। ये हमारा एक तरह से एयर रेजिस्टेंस का फोर्स है। बी की अगर हम बात करें बेटा उसकी यूनिट आपको नजर आ गई होगी, इधर तो न्यूटन है और इधर बेटा वेलोसिटी है, उसको मैं नीचे लेके आया तो मीटर पर सेकेंड। हालांकि हम न्यूटन को बेटा हम लिख सकते हैं केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, उसको अगर बेटा मैं मीटर पर सेकेंड से अगर डिवाइड करूँ तो मीटर से मीटर कैंसिल और हमारे पास इसकी यूनिट आ गई है केजी पर सेकेंड। डायमेंशन अगर आप मुझसे पूछोगे तो that is of course M T minus, that is M T minus. चलिए बच्चों इक्वेशन पे आते हैं। इस एम मास के ब्लॉक बेटा इस साइड को प्लस लेता हूं, इस साइड को माइनस लेता हूं, तो पीछे की तरफ दो फोर्स है, एक तो बड़ा ऑफ कोर्स स्प्रिंग का फोर्स के एक्स और एक बड़ा ऑब्वियस बात है minus B into V, air resistance का जो फोर्स है वो it should be of course बड़ा मास इनटू एक्सेलरेशन। मैं इसको लिख सकता हूं बड़े आराम से m into एक्सेलरेशन मैं लिख रहा हूं d two x upon d t square plus b v, बेटा बी तो ठीक है, वी को मैं लिख रहा हूं d x by d t, बेटा के एक्स उधर गया तो मेरे पास आ गया that is equals to k into x equals to zero. मेरे पास ये आ गया एम टाइम्स, एम को बेटा नीचे ले आते, मेरे पास आ गया है d two x upon d t square plus b upon m into d x upon d t plus k upon m into x equals to zero. ये मेरे पास बड़ा एक ऑक्सिलरी इक्वेशन है और इसको किस तरह से सॉल्व करते हैं मैं सिखाता हूं। ऐसी इक्वेशन मैंने आपको बड़ा सीरीज आरएलसी सर्किट के अंदर भी सिखाई थी। Series RLC circuit constant voltage के साथ भी अब jee advanced के सिलेबस में मैं उसका लेक्चर पहले से बना चुका हूं, ढूंढना चाहता हूं वापस से ढूंढ सकते हो, ईएमआई में लास्ट वाला लेक्चर होगा, वहां पर भी ऐसी इक्वेशन आई थी, same equation same solution same कहानी, ठीक। किसी को वो आता हूं तो उसके लिए बहुत आसान हो जाएगा। ये मेरे पास है ऑक्सिलरी इक्वेशन, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं कि that is d two upon d t square plus b by m of, sorry बेटा, b by m of d by d t plus k upon m of x is equals to zero. It is something, uh, some operator of x equals to zero. इस तरह की सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करने का तरीका यह है कि आप ये जो d by dt है इसको रख दीजिए कैपिटल D, और ये जो d two upon d t square है बेटा इसको आप रख दीजिए d का स्क्वायर। तो मेरे पास जो इक्वेशन बनेगी बेटा वो ऐसी बनेगी, that is d square plus b by m into d plus k upon m is equals to zero. ये जो इक्वेशन है this is known as your characteristic equation, this is known as बेटा योर कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। इस इक्वेशन के दो रूट आ सकते हैं, कैसे कैसे रूट आ सकते हैं बेटा देखते हैं। इसके दो रूट्स आ सकते हैं d1 और d2। बेटा फॉर्मूला आप जानते ही हो, दैट इज बेटा जैसे किसी भी इक्वेशन को सॉल्व करते हैं क्वाड्रेटिक को, plus minus under root of minus four into k into m upon two, और कुल मिलाकर बेटा मेरे पास आ गया that is minus b upon two m plus minus under root of b upon two m का स्क्वायर माइनस बेटा के अपॉन एम। ये मेरे पास बेटा दो रूट्स हैं। जैसे मैं एक बार के लिए ऐसे बोलता हूँ कि डी वन मेरे पास रूट आ गया बेटा, क्या आ गया, minus b upon two m minus under root of B upon two M का whole square minus K upon M, और डी टू मेरे पास रूट आ गया, let's say minus B upon two M plus under root of B upon two M का whole square minus K upon M. ये मेरे पास दो रूट्स आ गए। इन दो रूट के अलग अलग केसेस में किस किस तरह से बेटा इस डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्यूशन होंगे मैं आपको सिखाता हूँ। यहाँ भी काम आएंगे बेटा, वो ऑफकोर्स बाकी जगह भी काम आ सकते हैं। ठीक, यहाँ तक ओके। ये जो बेटा बी अपॉन टू एम है, इसको हम एक नाम दे रहे हैं बेटा डैम्पिंग कोफिशिएंट, और बेटा मैं इसे अल्फा लिख रहा हूँ। ये जो बी अपॉन टू एम है इसको मैंने अल्फा लिखा है, and this is known as your damping coefficient. बेटा डैम्पिंग कोफिशिएंट आपके पास अल्फा हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट इज ये जो के अपॉन एम है, याद कीजिए बेटा जब डैम्पिंग वगैरह नहीं थी तो ये जो के अपॉन एम है ये हमारी नेचुरल एंगुलर फ्रीक्वेंसी का स्क्वायर हुआ करता था, ओमेगा का स्क्वायर। तो ये जो के अपॉन एम है ये हमारा ओमेगा का स्क्वायर है, या फिर बेटा ओमेगा अगर किसी को याद हो तो बेटा ये हो गया मेरे पास रूट के बाई एम। इसे मैं नाम दे रहा हूं नेचुरल एंगुलर फ्रीक्वेंसी। ये एंगुलर फ्रीक्वेंसी वही है जो सिंपल स्प्रिंग मास सिस्टम की या किसी भी बेटा सिंपल हार्मोनिक मोशन करते हुए सिस्टम की हुआ करती थी। इससे हम टाइम पीरियड वगैरह भी निकाला करते हैं। ये हमारे पास ओमेगा आ गया, that is of course root K by M. Perfect. तो मेरे पास थोड़ा सा और स्टाइल से आ गया है, मेरे पास ये जो रूट्स आ गए हैं ये आ गए हैं minus alpha plus minus under root of alpha square minus omega square. ये वाला रूट मेरे पास आ गया minus alpha minus under root of alpha square minus omega square, और ये वाला रूट आ गया minus alpha plus times root of alpha square minus omega square. अभी जो अल्फा और ओमेगा में कौन सा बड़ा होगा कौन सा ज्यादा होगा, इस बेसिस पे तीन तरह के केस बनेंगे, और उन तीन तरह के केस में इस डिफरेंशियल इक्वेशन की, किस डिफरेंशियल इक्वेशन की, इस डिफरेंशियल इक्वेशन के तीन अलग-अलग सॉल्यूशन आएंगे, वो हमें देखने हैं, समझने हैं, उस पर सवाल हमसे पूछे जा सकते हैं। ठीक है, आगे चले। एक बात और, दैट इज बेटा एक टर्म और है जिसको हम जीटा से रिप्रेजेंट करते हैं, दैट इज डैम्पिंग फैक्टर। कभी बेटा आ जाए तो याद रख सकते हो। हालांकि मुझे ऐसा लगता है कि जेई में अगर सवाल आया तो हो सकता है कि कॉम्प्रिहेंशन में, और कॉम्प्रिहेंशन में खुद ही समझा जाए कि डैम्पिंग फैक्टर होता क्या है। डैम्पिंग फैक्टर आपका होगा damping constant upon natural angular frequency. तो डैम्पिंग फैक्टर तो आपके पास पहले से आ चुका है B upon two M upon omega. Omega इस बेटा ऊपर गया तो रूट एम बाई के।
तो डैम्पिंग फैक्टर अगर आप चाहो तो बेटा मेरे पास ये आ गया, that is of course B by two तो बेटा बाहर, और मेरे पास ये आ जाएगा वन अपॉन रूट के एम बेटा अंदर गया तो रूट से रूट तो कैंसिल हो गया। ये हमारे पास डैम्पिंग फैक्टर। हालांकि मुझे ऐसा लगता है कि डायरेक्टली डैम्पिंग फैक्टर पूछे इस बात के चांसेस तो कम है, बट कॉम्प्रिहेंशन में खुद एक्सप्लेन कर सकते हैं कि डैम्पिंग फैक्टर ये होता है, फिर आपसे कोई सवाल पूछ सकते हैं, सर वैल्यूज पुट करनी है, बड़े आराम से आपके सवाल हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए बेटा तीन केस हैं, तीन केस कौन से कौन से मैं समझाता हूँ। पहले केस में हमें देखेंगे कि अगर D one D two unreal roots हुए तो क्या होंगे। अगले में हम देखेंगे डी वन डी टू अगर रियल रूट्स होंगे तो क्या होंगे, और नेक्स्ट में देखेंगे डी वन डी टू अगर सेम हुए, मतलब सिर्फ एक ही रूट हुआ तो क्या होगा। तीनों को अलग अलग करके देखते हैं। सबसे पहले बेटा आपका that is under damping oscillation, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट तो यही है। अंडर डैम्पिंग का मतलब ये है कि बेटा आपके जो डी वन और डी टू जो रूट्स आए हैं वो अनरियल रूट्स हैं। इसी की थ्योरी बेटा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तीनों केस में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है, ठीक है, इसी से सारी कहानी बननी है, ठीक। समझाता हूं बेटा, सुनना। हमारे पास जो डिफरेंशियल इक्वेशन बनी बेटा, क्या डिफरेंशियल इक्वेशन बनी थी, d two x upon d t square, बेटा थोड़ा बोर हो सकते हो तो आगे आगे ले लिया करो, plus b by m into d x upon d t plus k upon m equals to zero, ठीक है। इसको मैंने कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन में कन्वर्ट किया तो d d square plus b by m into d plus k upon m is equals to zero. Under damping वाले केस के अंदर आपके पास आएंगे अनरियल रूट्स। बड़ा पहली बात, अनरियल रूट्स का अर्थ क्या है समझाता हूं, बड़ा ध्यान दीजिए। आपके जो D1 और D2 आए थे बेटा, वो क्या आए थे, वो आए थे minus b upon two m plus minus under root of b upon two m का स्क्वायर माइनस के अपॉन एम, या फिर दूसरे शब्दों में कहें तो minus alpha plus minus under root of alpha square minus omega square. मुझे चाहिए अनरियल रूट्स, इस केस में अनरियल रूट्स। अनरियल रूट्स तब होंगे जब अल्फा स्क्वायर की वैल्यू बड़ा ओमेगा स्क्वायर से छोटी होगी। बड़ा लिख देता हूं कि alpha square will be less than omega square. मतलब बेटा, मतलब बड़ा ऑब्वियस बात है कि b square upon four m square जो होगा it will be less than k by m. इसका मतलब बी स्क्वायर जो होगा it will be less than four m k. This is the condition of under damping. ये याद रखने में इतना दिक्कत आएगी नहीं बेटा, क्योंकि अंडर डैम्पिंग है, डैम्पिंग कम है, तो b is less than root four m k, b is less than root four m k. Under damping, damping कम है, डैम्पिंग का कोएफिशिएंट कौन है, b, वो कम होगा किससे, रूट फोर के एम के, फोर रूट फोर एम के।
यहां तक बेटा क्लियर है? मेरे पास इस तरह का जुगाड़ आ गया बेटा, मेरे पास इस तरह का जुगाड़, ये मेरे पास अनरियल रूट्स हैं, ये कुल मिलाकर मेरे पास ये नेगेटिव है, मेरे पास कुल मिलाकर ये नेगेटिव है। परफेक्ट। अब मेरे पास अगर ये नेगेटिव है तो मैं इसको ऐसे लिख रहा हूं कि मेरे पास D1 और D2 आ गए हैं, क्या, minus alpha plus minus under root of minus one into omega square minus alpha square. जानबूझ के लिखा मैंने, मैं इसको लिख सकता हूं बेटा minus alpha plus minus under root of minus one into under root of omega square minus alpha square. बेटा परफेक्ट। मैं इसको लिख सकता हूं माइनस अल्फा प्लस माइनस, बेटा ये आयोटा हो गया आपका imaginary number, into under root of omega square minus alpha square. इस omega square minus alpha square को बेटा मैं एक यहाँ पर नया नाम दे रहा हूं, ओमेगा डी या डैम्प्ड एंगुलर फ्रीक्वेंसी। बेटा क्या नाम दे रहा हूं ना, डैम्प्ड एंगुलर फ्रीक्वेंसी। यहां तक ठीक है। अब आपका मेन जो मतलब मुद्दा है कि सर आखिर इस डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन क्या होगा। जब भी इस तरह के अनरियल रूट्स होंगे बेटा, जब भी आपके पास इस तरह से अनरियल रूट्स होंगे तो solution will be like this, it will be something like this कि x as a function of time will be e raise to power, बेटा ये जो रियल वाला है इंटू टी इंटू बेटा c1 times sin omega dt plus c2 times cos omega dt। बेटा ओमेगा डी बेटा क्या समझ में आया? ओमेगा डी जो आई के साथ जो कोफिशिएंट है वो, तो ये वाला जो फैक्टर है जो रियल है बेटा ये ई के पावर से चढ़ जाएगा, और ये जो साइन और कॉस के साथ है बेटा जो आई के साथ जो अनरियल वाला है वो आ जाएगा। ऐसा हमारे पास एक्सप्रेशन आ जाएगा, it will something like this. ये बेटा इसका आंसर है। अगर मैं इसको थोड़ा सा और अच्छा करता हूँ, मेरे बच्चों के बेटा इतनी मैथमेटिक्स तो अच्छी होगी कि तुम इसको लिख सकते हो e raise to power minus alpha t into बेटा रूट ऑफ सी वन का स्क्वायर प्लस सी टू का square C one upon root of C one का स्क्वायर सी टू का square sine omega d t plus C two upon root of C one का स्क्वायर प्लस सी टू का square into cos of omega d t ऐसे लिख सकते हैं। और इसको हम बड़े आराम से लिख सकते हैं रूट ऑफ सी वन का स्क्वायर प्लस सी टू का square into e raise to power बेटा माइनस अल्फा टी इंटू बेटा this entire expression can be written as, बेटा मेरे ख्याल से आपको लिखना ही आता है, that is sine of omega d t plus phi, ऐसा लिख सकते हैं। और जो रूट ऑफ सी वन का स्क्वायर प्लस सी टू का स्क्वायर हो गया, ये एक तरह से हमारे पास एम्पलीट्यूड है। और फाइनल एक्सप्रेशन मेरे पास निकल के आता है कि x is equals to some amplitude e raise to power बेटा अल्फा टी, अल्फा बेटा कितना है माइनस बी अपॉन टू है इंटू टी इंटू बेटा sine of omega d t plus phi. ये बेटा मेरे पास आंसर आ गया। ओमेगा डी को हम और था और बढ़िया से देख लेंगे, पहले इतना समझो कि आपके समझ में आए क्या होगा। तो किसी भी टाइम पर हमारी जो पार्टिकल की जो पोजीशन होगी it will be something like this, x is equals to a naught e raise to power बेटा minus b t upon two m into sine of omega d t plus phi. Phi की वैल्यू बेटा हम निकाल सकते हैं कि t is equals to zero पर एक्चुअली x की वैल्यू क्या थी, उससे इनिशियल कंडीशन से निकल जाएगी, वो इतना बड़ा काम नहीं है। मैं फिर से बेटा इस बात को समझाता हूं मेरे पास की क्या क्या कहानी है। पहली बात तो बेटा ये कि ये हमारे इस नए वाले ऑसिलेटरी मोशन का एम्पलीट्यूड है, और जैसा कि आप देख पा रहे हो कि इस बार आपका जो एम्पलीट्यूड है वो कांस्टेंट नहीं है, बल्कि हमारा जो एम्पलीट्यूड है वो अपने आप में एक्सपोनेंशियली डिक्रीजिंग है। बेटा वो एक्सपोनेंशियली डिक्रीजिंग है। अच्छी बात है बेटा, हम ऐसा एक्सपेक्ट भी कर रहे थे कि इस बार अगर डैम्पिंग होगी तो लगातार ऐसे एम्पलीट्यूड घटेंगे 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 घटेंगे, फाइनली जीरो हो जाएंगे। ये जो डैम्प्ड एंगुलर फ्रीक्वेंसी है बेटा, जो डैम्प्ड एंगुलर फ्रीक्वेंसी है याद कीजिए बेटा, इट वाज इक्वल टू बेटा what, omega square minus alpha square. It was बेटा बेसिकली हमारी नेचुरल एंगुलर फ्रीक्वेंसी का स्क्वायर माइनस ओमेगा का स्क्वायर। नेचुरल एंगुलर फ्रीक्वेंसी का स्क्वायर वाज ऑफ कोर्स बेटा रूट के बाई एम, और अल्फा बेटा हमारे पास था ऑफ कोर्स बेटा बी अपॉन टू एम, तो उसका स्क्वायर। ये हमारे पास बेटा damped angular frequency, of course बेटा हमारी नेचुरल एंगुलर फ्रीक्वेंसी से हल्का सा कम आया। दोनों ही पॉइंट याद करने वाले हैं बेटा, ये वाला पॉइंट भी याद रखें और ये वाला पॉइंट भी लगातार याद रखें। एम्पलीट्यूड बेटा फिर से याद रखें कि amplitude is a naught e raise to power बेटा minus B T upon two m. एक छोटी सी बेटा बात और, हम जानते हैं कि energy of oscillation is half into constant into amplitude का स्क्वायर। तो किसी भी टाइम पर मैं एनर्जी लिख सकता हूं कि हाफ इंटू के इंटू एम्पलीट्यूड का स्क्वायर। बेटा एम्पलीट्यूड का स्क्वायर किया तो मेरे पास आ गया that is equals to this.
आप जैसे कि देख पा रहे हो कि जैसे जैसे लगातार एम्पलीट्यूड घट रहा है बेटा, वैसे वैसे लगातार आपकी एनर्जी भी घटे जा रही है। आप कहोगे सर घटना ही चाहिए, जब एम्पलीट्यूड आपका हाफ हो जाएगा तो ऑफकोर्स आपकी एनर्जी तो वन बाई फोर हो जाएगी। तो आप कह सकते हो कि किसी भी टाइम पर जो एनर्जी होगी that will be E is equals to E naught. ये अगर मैं मैक्सिमम एनर्जी मान लूं, ई नॉट लिख दूं, into E raise to power बेटा of course minus B T upon M. बेटा ध्यान रखना यहां पर टू था एम्पलीट्यूड में, यहां पर टू नहीं क्योंकि यहां पर स्क्वायर किया, तो एनर्जी भी लगातार इस तरह से एक्सपोनेंशियली घटे जा रही है, घटे जा रही है, घटे जा रही है। मैं एक jee main का एक ओरली एक सवाल बताता हूँ बेटा आप लोगों को, उसमें यह लिखा हुआ था कि किसी टी टाइम के अंदर एनर्जी जो है वो ए नॉट से घटकर पॉइंट नाइन ई नॉट हो गई है, तो अगले टी टाइम में कितनी हो जाएगी? तो हम जानते हैं कि किसी भी एक्सपोनेंशियली डिक्रीजिंग फंक्शन के अंदर हर बराबर बराबर टाइम में बराबर बराबर फ्रैक्शनल चेंज होते हैं। तो अगले टी टाइम में एनर्जी हो जाएगी इस पॉइंट नाइन ई नॉट का भी पॉइंट नाइन ई नॉट, तो दैट इज ऑफ कोर्स बेटा पॉइंट एट वन ई नॉट। अगले टी टाइम में बेटा इसका भी पॉइंट नाइन आई टाइम्स हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा पॉइंट नाइन की power three times of E naught. तो अगर कोई मुझे कह दे कि टी टाइम में अगर एनर्जी ई नॉट का पॉइंट नाइन ई नॉट हुई है, तो अगर टाइम की value N times T naught हो जाएगी तो एनर्जी की वैल्यू हो जाएगी पॉइंट नाइन की power N times of E naught. ऐसा बेटा किसी भी of course exponential decreasing function के लिए करेक्ट है, जैसा कि आप जानते हो। एम्पलीट्यूड में भी ये कहानी है, मान लो टी टाइम में एम्पलीट्यूड हाफ हो गया तो अगले टी टाइम में उसका हाफ हो जाएगा, फिर अगले टी टाइम में उसका हाफ हो जाएगा। चार हाफ लाइफ में ऑफकोर्स बेटा वन बाई सिक्सटीन हो जाएगा, पांच हाफ लाइफ में एक बटे बत्तीस हो जाएगा। तो ऑफकोर्स जो फॉर्मूला एनर्जी के लिए बेटा वही फॉर्मूला एक्सपोनेंशियल डिक्रीजिंग एनर्जी के लिए भी है। बस इतना जरूर फर्क है कि जितने टाइम में एम्पलीट्यूड हाफ होगा उतने में एनर्जी वन बाई फोर हो जाएगी, जितने में एम्पलीट्यूड वन बाई थ्री होगा बेटा उसमें ऑफकोर्स एम्पलीट्यूड वन बाई नाइन हो जाएगा। यहां पर एक छोटी सी बात और है बेटा, और वो ये कि एक टर्म डिफाइन है that is known as half life. Half life वो समय है जिस समय के अंदर आपका जो एम्पलीट्यूड है वो इनिशियल एम्पलीट्यूड का हाफ हो जाए। तो किसी भी टाइम पर एम्पलीट्यूड है A is equals to A naught E raise to power बेटा minus B T upon two M. कितने टाइम बाद एम्पलीट्यूड इनिशियल का हाफ हो जाएगा, तो एम्पलीट्यूड की जगह मैंने ए नॉट बाई टू लिख दिया, is equals to A naught E raise to power बेटा minus B T upon two M. बेटा ए नॉट से ए नॉट क्या हो गया cancel, L N two is equals to बेटा B T upon two M, और इस टी की वैल्यू आ गई है बेटा टी बोल दूं या इसको टी हाफ लिख दूं, मतलब लिखने का तरीका हो गया, और उसकी वैल्यू हो गई बेटा क्या, two M by B into L N two. ये बेटा मेरे पास हाफ लाइफ हो गई। किसी किसी जगह बेटा एक टर्म और यूज आती है, मीन लाइफ।
मीन लाइफ उसे बोलते हैं जिसमें एम्पलीट्यूड जो है वो ए नॉट से घटकर ए नॉट बाई ई हो जाए। तो ए नॉट बाई ई कब होगा? ए नॉट बाई ई तब होगा जब A naught e raise to power बेटा minus B T upon two M, है कि नहीं बेटा? तो मेरे पास ए नॉट से ए नॉट की वैल्यू कैंसिल, ई की power minus one is equals to E की power minus B T upon two M. तो टाइम की बेटा मेरे पास वैल्यू आ गई है बेटा कितनी, टू एम अपॉन बी। ये मेरे पास हो गया बेटा क्या, मीन लाइफ या फिर एवरेज लाइफ। ऐसे और भी लाइफ आप डिफाइन कर सकते हो। आप ऐसा कह सकते हो कि ना सर मुझे वन थर्ड लाइफ चाहिए। वन थर्ड लाइफ क्या होगी, जब एम्पलीट्यूड इनिशियल का वन थर्ड हो जाएगा। थोड़ा यहाँ पर of course A naught by three देंगे, वहाँ पर एल एन थ्री आ जाएगा। तो आप ऐसे काफी सारे चीजें डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। अगर मैं इस पोजीशन को टाइम के साथ अगर प्लॉट करूँ तो graph will look something like this. बड़ा गौर करना, पोजीशन को अगर मैं टाइम के साथ अगर प्लॉट करूँ तो graph will look something like this कि अगर मेरे पास ये एक्स है और ये मेरे पास अगर टी है तो it will look something like this कि position will vary with time like this. Position जो है वो लगातार बड़ा ऑसिलेट तो कर रही है। ऑसिलेट करने का मतलब बड़ा मीन पोजीशन पे पार्टिकल, ये तो बड़ा ब्लॉक था ना, बार बार मीन पोजीशन आएगा जाएगा आएगा जाएगा, लेकिन पहली बार दूर तक जाएगा, फिर बेटा ऐसे लगातार एम्पलीट्यूड घटेगा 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 ऐसे। तो मामला कुछ काफी हद तक ऐसा हो गया कि बेटा मीन पोजीशन में लगातार आएगा जाएगा आएगा जाएगा आएगा जाएगा, लेकिन एम्पलीट्यूड लगातार घटता जाएगा घटता जाएगा घटता जाएगा। अगर मैं इस एम्पलीट्यूड को, अगर मैं इसे एम्पलीट्यूड बोलूं तो मैं रफली ऐसा कह सकता हूं कि ये जो एम्पलीट्यूड है काफी हद तक बेटा कैसे घट रहा होगा, एक्सपोनेंशियली घट रहा होगा। फॉर्मूला बेटा आपने याद कर ही लिया है, वही फॉर्मूला काफी हद तक एनर्जी के लिए भी वैलिड है। बस एम्पलीट्यूड के लिए A is equals to A naught e raise to power minus B T upon two M, और एनर्जी के लिए बेटा of course E is equals to E naught e raise to power minus B T upon M. वो थोड़ा स्क्वायर के कारण इतना मैनेज हो गया, ठीक है। सिंपल सिंपल बात है, ठीक है। आप इस बात को कितना बढ़िया तरीके से समझो, इसके लिए मैं एक छोटा सा आपको एक सवाल पूछ रहा हूं। एक स्मूथ सरफेस है बेटा, उस पर एक ब्लॉक है, ब्लॉक का मास दो केजी है। T is equals to zero पर पार्टिकल x equals to zero पर है और मैंने उसको सामने की तरफ वेलोसिटी दे दी है v। हालाँकि मैं इसकी वैल्यू भी दे सकता था, मैंने जानबूझकर v छोड़ दिया, ठीक है बेटा। वेलोसिटी दे दी है v। स्प्रिंग का जो कांस्टेंट है that is 328 newton पर मीटर। बेटा जो डैम्पिंग कांस्टेंट है that is 14 newton पर मीटर पर सेकंड, ठीक है। और बेटा ये सारा का सारा मेरे पास अरेंजमेंट है, बिल्कुल सेम कहानी जैसे मैंने आपको थ्योरी डेवलप की बेटा, बिल्कुल वैसे के वैसे, ठीक है। आराम से कुछ सवालों के जवाब दें। Find डैम्पिंग कांस्टेंट, डैम्पिंग कांस्टेंट दे रखा है। बेटा फाइंड डैम्पिंग कोफिशिएंट और बेटा डैम्पिंग फैक्टर। बेटा डैम्पिंग कोफिशिएंट भी निकालना है और बेटा डैम्पिंग फैक्टर भी निकालना है। इसे बेटा तीसरा सवाल कर लो, बेटा बीच में नेचुरल एंगुलर फ्रीक्वेंसी भी निकाल दो। ये थोड़ा तीन तीन बिल्कुल सिंपल सवाल हो गए। जो मेन सवाल है बेटा वो है कि find position as a function of time. Main सवाल बेटा चौथा है, पहले तीन तो बेटा सिर्फ और सिर्फ ऐसे ही है। सबसे पहले डैम्पिंग कोफिशिएंट, बेटा damping coefficient is of course बेटा B upon two M, that comes out to be forty upon two into two, बेटा that comes out to be of course बेटा कितना ट्वेंटी। बेटा यूनिट जो आएगी वो पर सेकंड आएगी या रेडियन पर सेकंड ऐसे, ठीक है। मेरे से पूछा नेचुरल एंगुलर फ्रीक्वेंसी क्या होगी, बेटा नेचुरल एंगुलर फ्रीक्वेंसी होगी के बाई एम, सॉरी बेटा root K by M, natural angular frequency root K by M, बेटा रूट के बाई एम, बेटा के बोलना के कितना बेटा थ्री ट्वेंटी एट अपॉन बेटा एम कितना है ट्वेंटी, बेटा that is root of one sixty. ये बेटा मेरे पास ऑफ कोर्स ओमेगा आ गया, ऑफ कोर्स ये यूनिट विल बेटा रेडियन पर सेकेंड। मुझसे पूछा कि डैम्पिंग फैक्टर क्या होगा, बेटा डैम्पिंग फैक्टर होगा of course alpha upon omega, that is twenty upon root of one sixty four. ये तीन तो बड़ा ऐसे सिंपल सिंपल सवाल हो। मेन सवाल, किसी भी टाइम पर पार्टिकल की पोजीशन क्या होगी। मुझे इनिशियल कंडीशन दे रखी है कि पार्टिकल t इक्वल टू जीरो पर x इक्वल्स टू जीरो पर है और t इक्वल टू जीरो पर बेटा मैंने पार्टिकल को सामने की तरफ वेलोसिटी दे रखी है v। ठीक है, सोचते सोचते बेटा, एक तो बिल्कुल बेसिक से अगर सोचें तो मैं बेटा बड़े आराम से ऐसा कह सकता हूं कि मेरे पास इक्वेशन है बेटा, क्या इक्वेशन है, d two x upon d t square plus b upon m forty times d x upon d t, sorry बेटा फोर्टी नहीं, twenty times d x upon d t plus बेटा k upon m that is बेटा of course one sixty four is equals to zero. ये मेरे पास डिफरेंशियल इक्वेशन है। इसके दो रूट्स आएंगे बेटा, डी वन और डी टू। बेटा कैसे लिखते हैं तुम जानते हो ना, इसको बेटा कन्वर्ट कर देंगे d square plus twenty d plus one sixty four is equals to zero. D one और डी टू क्या आएंगे, minus b plus minus under root of b square, हाँ बेटा b square minus b, b बेटा कितना बी अपॉन टू एम, हाँ बेटा कितना, ठीक है, plus minus under root of b square minus four into one into one sixty four upon two, that is minus ten plus minus under root of hundred minus one sixty four, that is minus ten plus minus root of minus sixty four, that is minus ten plus minus eight times of I. ठीक है, ये तुम टेन जानते हो बड़ा आपका of course b by two m है, और जो एट है बड़ा आपका ये डैम्प्ड एंगुलर फ्रीक्वेंसी है, एट रेडियन पर सेकंड आपकी डैम्प्ड एंगुलर फ्रीक्वेंसी। आप बड़े आराम से कह सकते हो कि सर मेरे पास आएगा x is equal to जो एक्चुअल डिफरेंशियल इक्वेशन थी e raise to power minus e raise to power बड़ा ये मेरा ये वाला जो रियल वाला नंबर है minus ten t into c one times sine eight t, eight के बेटा जो अनरियल वाला नंबर है ना वो, plus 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 c two times cos of eight t. ये मेरे पास किसी टाइम पर एक्स आ गया, लेकिन आप बोलोगे सर इसमें पास दो अननोन है, एक है सी वन और एक है सी टू। दो अननोन को सोल्व करने के लिए कम से कम बेटा कितने क्वेश्चन चाहिए, दो। दो चीजें आपको पता है, एक तो आपको पता है कि t is equals to zero पर x equals to zero है, तो एक काम करो बेटा t equal to zero आप पटको और x equal to zero पटको। बेटा e raise to power zero तो हो गया one into c one into sine zero बेटा कितना हो गया zero plus c two times cos zero बेटा कितना हो गया वन। और यहां से बेटा सॉल्व करते ही बेटा मेरे पास सी टू की तो वैल्यू क्या आ गई है बेटा जीरो।
और यहां से मेरे पास x की वैल्यू आ गई बेटा कितनी, e raise to power minus ten t into c one times sine eight t, क्योंकि बेटा सी टू कितना आ गया जीरो। सर मुझे ना सी वन भी निकालना है, बेटा तुझे t equal to zero velocity भी पता है और तो जानता है कि वेलोसिटी क्या होगी बेटा, वेलोसिटी होगी d x by d t. बेटा करना जरा डिफरेंशिएट, बेटा सी वन को तो बाहर निकाल लो, डिफरेंशिएशन क्या है बेटा, डिफरेंशिएशन होगा e raise to power minus ten t, sine eight t का डिफरेंशिएशन होगा eight times cos eight t, इसका डिफरेंशियल बेटा क्या होगा माइनस साइन एट टी, तो बेटा वैसा का वैसा e raise to power minus ten t का डिफरेंशियल क्या होगा e raise to power minus ten t into बेटा minus ten. T equal to zero पर वेलोसिटी कितनी है चेक करते हैं बेटा, t is equals to zero पर वेलोसिटी की वैल्यू है v, थोड़ा v is equals to बेटा t equal to zero put करना, c one, t equal to zero put करना बेटा, ये आ गया eight into one into one minus ten times बेटा ये क्या हो गया जीरो। मेरे पास c1 की वैल्यू आ गई है बेटा कितनी, c1 की वैल्यू आ गई बेटा मेरे ख्याल से v by eight. लो बेटा मेरे पास आ गया किसी भी टाइम पर पोजीशन इज सिंपली c1 की वैल्यू है v by eight into e raise to power minus ten t into बेटा साइन ऑफ एट टी। तो आप ऐसा कह सकते हो कि हमारा जो पार्टिकल है वो लगातार ऑसिलेटरी मोशन कर रहा है और उस ऑसिलेटरी मोशन का ये तो है एम्पलीट्यूड जो लगातार एक्सपोनेंशियली डिक्रीज कर रहा है और जो डैम्प्ड एंगुलर फ्रीक्वेंसी है उसकी वैल्यू आ गई है एट। समझ गए बेटा? एक छोटी सी बात, कोई बच्चा अगर बिल्कुल बेसिक से ऐसा ना सोचना चाहे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो बच्चा क्या बोलेगा कि सर मैं x is equals to आपने a is equals to a naught e raise to power minus b t upon two m into cos, sorry cos लिख दो साइन लिख दो, कोई नहीं, into sine of damped angular frequency into t plus five. Sir ऐसे लिख दूं बेटा, बिल्कुल लिख सकते हो, कोई इशू नहीं है। चेक करना किसी टाइम पर x क्या होगा, a naught e raise to power minus बेटा b अपॉन टू एम तो आपका अल्फा था बेटा, b अपॉन टू एम तो आपका अल्फा था और आप बेटा अल्फा पहले से निकाल चुके हो कितना टेन, तो minus ten t sine of बेटा ओमेगा डी आप अगेन निकाल चुके हो एट टी प्लस फाइव। इससे भी वही आंसर आएगा। सर यहां पर अगेन दो अननोन है, वहां पर अननोन सी वन सी टू थे, यहां पर अननोन बेटा ऑफकोर्स ए नॉट और फाइव है, निकाल देंगे, कर लेंगे सॉल्व। सबसे पहले T is equals to zero पर x इक्वल्स टू जीरो है। पुट करो बेटा a naught e raise to power zero into sine of phi. Solve करते बेटा फाई की वैल्यू क्या आ गई है, जीरो। हालांकि बेटा फाई की वैल्यू दो आएंगी, जीरो और पाई, लेकिन t इक्वल टू जीरो पर वेलोसिटी पॉजिटिव डायरेक्शन में है, तो डिफरेंशिएशन क्या होना चाहिए, t इक्वल टू जीरो पर dx बाई dt का जीरो होना चाहिए। वो सिर्फ और सिर्फ बेटा फाई इक्वल टू जीरो पर आएगा, आप चेक कर लेना, ठीक। मैं थोड़ा टाइम बचाने के लिए ऐसा कर लिया। तो सबसे पहली बात तो मेरे बच्चों बताया गया कि सर x की वैल्यू आ गई है a naught e raise to power minus ten t into sine of eight t. Sir a naught तो नहीं पता, बेटा ए नॉट भी पता लग जाएगा, तो जी t equal to zero velocity भी पता है, तो तू बोलेगा कि sir d x by d t, बेटा d x by d t gives you velocity और उसकी वैल्यू है ए नॉट, तो बेटा बाहर अंदर वाले का डिफरेंशिएशन बेटा e raise to power minus ten t into eight times cos eight t, इसका डिफरेंशिएशन क्या आएगा, minus ten times e raise to power minus ten t into sine eight t. T equal to zero पर टकना बेटा, टी इक्वल टू जीरो पर वेलोसिटी है v is equals to a naught e raise to power zero किया तो बेटा ये तो आ गया वन इंटू एट इंटू बेटा वन माइनस बेटा ये तो जीरो। अगेन बेटा ए नॉट की वैल्यू बेटा कितनी आ गई है, v by eight. V by eight बेटा ने पटका तो मेरे पास आ गया x is equals to, बेटा बोलना बोलना बोलना, x equals to what, v by eight into e raise to power minus ten t into sine eight t. बेटा ध्यान रखना v क्या है, v है जो आपने वेलोसिटी शुरुआत में दी थी वो वाली वेलोसिटी। मान लो दस मीटर पर सेकंड दी तो दस लिख देना, पचास दी तो बड़ा पचास लिख देना, ये हमारा आंसर आ गया। तो जैसे इच्छा हो वैसे सॉल्व करो, हर तरीके से आपके आंसर आएंगे आएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बेसिक से करो, जो याद कर रखा है उससे करो, सबसे आपके आंसर बड़े आराम से मैच कर जाएंगे। जो कांस्टेंट है, चाहे बेटा वो ए नोट और फाई हो, चाहे बेटा उस वाले इक्वेशन में सी वन और सी टू हो, ये सारे के सारे किससे आएंगे, टी इक्वल टू जीरो पर वेलोसिटी से और टी इक्वल टू जीरो पर पोजीशन से। ठीक है बेटा, आगे चलें। Next is over damping oscillation. चलिए देखते हैं इसको। हाँ बेटा, जैसे ओवर डैम्पिंग है, नाम से आइडिया लग गया होगा कि इस बार डैम्पिंग थोड़ी सी ज्यादा है, और हो सकता है कि इस बार डैम्पिंग इतनी ज्यादा हो कि एनर्जी इतनी फास्टली निकले कि पार्टिकल को ऐसे ऐसे ऑसिलेट करने का मौका ही ना मिले। पार्टिकल यूं जाए यूं जाए यूं जाए यूं जाए, फिर वापस आए वापस आए, बड़ी मुश्किल से गिर पड़ के वहीं पर पहुंचे। एम मास के ब्लॉक को मैं इतनी वेलोसिटी दूं, पीछे स्प्रिंग लगा रखी हो कि इतनी ज्यादा डैम्पिंग हो, जाते वक्त जाते वक्त जाते वक्त एनर्जी लूज करे, आते वक्त आते वक्त आते वक्त एनर्जी लूज करे, और बड़ी मुश्किल से एक्स इक्वल्स टू जीरो पर पहुंचे। बेटा this is known as your over damping. समझाता हूं फिर से बेटा वही कहानी, मेरे पास स्मूथ सरफेस, एम मास का ब्लॉक, मेरे पास है ये स्प्रिंग, बेटा स्प्रिंग का स्प्रिंग कांस्टेंट के, मैंने t इक्वल टू जीरो पर लेट से पड़ा पार्टिकल को कोई ना कोई वेलोसिटी देके फेंक दिया। आस पड़ोस में एयर रेजिस्टेंस है और इस बार बेटा बी की वैल्यू जो है वो लार्ज है, बड़ी है, तभी तो ओवर डैम्पिंग, ज्यादा डैम्पिंग। तो इस बार क्या होगा कि जैसे ये आगे जाएगा बी इन बी वी का जो फोर्स आएगा वो पीछे की तरफ लगेगा, वो लगातार इसकी एनर्जी को कम करेगा, कम करेगा, कम करेगा, कम करेगा, ये रुकेगा, फिर वापस आएगा। जब वापस आएगा तब वेलोसिटी होगी इस तरफ, एयर रेजिस्टेंस का फोर्स लगेगा इस तरफ। अब भी ये ऑफकोर्स मोशन को अपोज ही कर रहा है, इसका वर्क डन अब भी नेगेटिव है और लगातार इसकी एनर्जी घटेगी, घटेगी, घटेगी और यहाँ आकर ये वापस रुक जाएगा। This is known as your over damping. पूरा OSCILLATION कर भी नहीं पाया, यूँ यूँ तो कर ही नहीं पाया, बार बार मीन पोजीशन पे आ ही नहीं पाया, बड़ी मुश्किल से गया और वापस आया। This is known as over damping. समझाता हूँ बेटा और बारीकी से। डिफरेंशियल इक्वेशन क्या बनेगी तुम जानते हो बेटा, d two x upon d t square plus b upon m into d x upon d t plus k upon m is equals to zero. Again बेटा वही कहानी वापस से, सॉरी should be equals to zero of x equals to zero. इसको मैंने डी स्क्वायर से रिप्लेस कर दिया, plus b by m of d plus k upon m is equals to zero. Again बेटा दो रूट्स आएंगे, डी वन और डी टू। ओवर डैम्पिंग वाले केस में रियल रूट्स आएंगे बेटा, ओवर डैम्पिंग वाले केस में डी वन और डी टू जो होंगे ये हमेशा ही रियल रूट्स होंगे। इमेजिनरी रूट्स कब थे? अंडर डैम्पिंग में, लोअर डैम्पिंग में। अब बेटा ऑफकोर्स D one D two real roots आएंगे। रूट्स बेटा क्या आएंगे तुम जानते हो कि डी वन और डी टू विल बी, ठीक है बेटा, मेरे पास आ गए हैं डी वन और d two is equals to minus b upon two m plus minus under root of b upon two m का होल स्क्वायर माइनस बेटा के अपॉन एम, या फिर बेटा ऐसे लिख दो, that is minus b upon two m plus minus under root of b upon two m का whole square minus root k by m का स्क्वायर। इस बार बेटा रियल रूट्स होंगे, रियल रूट्स होंगे, इसका मतलब बेटा minus alpha plus minus under root of alpha square minus omega square. Omega is बेटा natural angular frequency, you remember that. Real roots होंगे तो ऑफ कोर्स बेटा alpha square will be more than omega square, मतलब बेटा b square upon four m square will be more than k by m. इसका मतलब बेटा b will be more than, b square will be more than four m k, या will be b will be more than root of four m k. बेटा b less than four root, less than root of four m k था तो वो अंडर डैम्पिंग थी, b more than root four k m k तो ओवर डैम्पिंग होगी। ओवर डैम्पिंग, डैम्पिंग ज्यादा, डैम्पिंग वाला फोर्स बड़ा होना चाहिए, तो बेटा b बड़ा होना चाहिए। केस बेटा मैं लिख देता हूं कि b square should be more than. Sir क्या है इसका सॉल्यूशन? बेटा इसका सॉल्यूशन बहुत ही सिंपल है कि x will be equal to c one e raise to power d one t plus c two e raise to power d two t. ले बेटा सी वन और सी टू बेटा ऑफकोर्स हम निकाल लेंगे, ये इसका काम है। डी वन डी टू क्या है बेटा? वो रूट्स, रियल रूट्स, जो बेटा आपके रियल रूट्स हैं वो लिख दो बेटा यहाँ पर, और बड़े आराम से। Sir C one C two कैसे निकालूंगा? इनिशियल कंडीशन से आ जाएगा, you need not to worry. यहां बेटा इक्वेशन का सॉल्यूशन ये होगा। अनरियल रूट्स होंगे तो सॉल्यूशन क्या था बेटा याद है? E raise to power minus alpha t into बेटा of course C one cos omega d t plus C two cos omega d t. Omega d t क्या तुम्हें याद ही है। यहां पर it will be x equals to e raise to power minus d one t plus c two times e raise to power d two t. D one d two क्या है? जो इक्वेशन उसके रियल जो रूट्स हैं वो है, बस सिंपल। करके देखते हैं, करके देखते हैं बेटा। मेरे पास इस तरह की बेटा कहानी है, m मास का ब्लॉक है, t इक्वल टू जीरो पर, x इक्वल टू जीरो पर है, और सामने की तरफ बेटा मैंने उसको वेलोसिटी दे रखी है v नॉट. इसमें मैंने v नॉट लिख दिया तो कंफ्यूजन थोड़ा सा कम रहेगा। स्प्रिंग का स्प्रिंग कांस्टेंट है k, बेटा b की वैल्यू है 40 न्यूटन पर मीटर पर सेकंड। ये बेटा सारे के सारे मेरे पास कहानी है, ठीक है। पिछले वाले सवाल बेटा वापस से पूछ रहा हूँ, डैम्पिंग कोफिशिएंट निकालो, नेचुरल एंगुलर फ्रीक्वेंसी निकालो, डैम्पिंग फैक्टर निकालो, ये सारे के सारे काम करो। Find damping coefficient, natural angular frequency Damping factor, last but not the least position at any time t. बेटा सबसे इंपॉर्टेंट तो ऑफकोर्स अंडर डैम्पिंग था, बट बेटा इसका सवाल पूछ तो सकती है। डैम्पिंग फैक्टर बेटा पहला सवाल अल्फा, मेरा बच्चा जानता है कि sir that is of course B upon two M. बेटा B upon two M will be forty upon two into, बेटा मास वही है दो के जी, मैंने, मैं देना भूल गया जो पिछले सवाल में था, बेटा दो के जी। बेटा कितना आ गया टेन। आगे चलते बेटा नेचुरल एंगुलर फ्रीक्वेंसी, बेटा natural angular frequency will be root K by M. बेटा बोलना के कितना है, बेटा के है हंड्रेड, एम बेटा कितना है टू, दैट इज ऑफ कोर्स बेटा रूट ऑफ फिफ्टी। तीसरा डैम्पिंग फैक्टर क्या है बेटा, डैम्पिंग फैक्टर आएगा of course alpha upon omega, that upon ten upon root of I think बेटा रूट टू आ गया हुआ। किसी भी टाइम पर एक्स क्या होगा सोचते हैं, बिल्कुल बेसिक सोचते हैं, हालांकि मुझे ऐसा लगता है तुम्हें आंसर याद, बट बिल्कुल बेसिक सोच लेते हैं। इक्वेशन क्या बनेगी बेटा, इक्वेशन बनेगी d two x upon d t square plus b upon m into d x upon d t plus k upon m बेटा fifty is equals to zero. बेटा इसको बड़े आराम से लिख सकता हूं कि ये बेटा हमारी ऑफ कोर्स एक्सिलरी इक्वेशन, बेटा आपकी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। इसको डी स्क्वायर से रिप्लेस करो, इसको डी से रिप्लेस करो, तो मेरे पास आएगा d square plus twenty d plus fifty is equals to zero. आप डायरेक्ट लिख सकते हो बेटा, ठीक। इसके दो रूट्स आएंगे, डी वन और D two, minus b plus minus under root of b square minus four into one into C upon two. बड़ा सही तो लिखा ना, मेरे पास ये आ गया that is equals to minus ten plus minus under root of fifty आ गया, फिफ्टी है ना बेटा, ठीक है। दो रूट्स आ गए। लेट्स से बेटा डी वन की वैल्यू आ गई है माइनस टेन रूट फिफ्टी और डी टू की वैल्यू आ गई है minus ten plus root fifty. हम बेटा डायरेक्ट लिख सकते हैं, मैंने थोड़ा और बेटर लिख दिया। किसी भी टाइम पर पोजीशन होगी बेटा, मुझे सॉल्यूशन पता है, e raise to power, sorry C one times e raise to power पहला वाला root minus ten minus root fifty times t plus C two times e raise to power दूसरा वाला root minus ten plus root fifty into t. ये लो बेटा, किसी भी टाइम पर पार्टिकल की पोजीशन ये होगी। किस वाले केस में? ओवर डैम्पिंग वाले केस, किसी भी टाइम पर ये पोजीशन। सर सी वन और सी टू नहीं पता, बेटा पता कर ही लोगे, मैं आपके लिए अगर छोड़ दूंगा तो आप भी कर दोगे। आप जानते हो कि t is equals to zero पर x की वैल्यू जीरो है, चलो जीरो रखो। C one e raise to power बड़ा जीरो क्या होगा? One, plus C two e raise to power बड़ा जीरो क्या होगा? वन। तो इससे मेरे पास आ गया C one is equals to minus C two. T is equals to zero पर वेलोसिटी वी नॉट है, तो ठीक है बेटा, टी इक्वल टू जीरो पर जरा वेलोसिटी निकाल के देखते हैं बेटा कितनी होती है, d x upon d t निकालते हैं बेटा। सी वन तो वैसा का वैसा, माइनस ऑफ बेटा माइनस मैंने बाहर निकाल लिया, into t plus minus ten plus root fifty into e raise to power minus ten plus root fifty into t. बेटा टी इक्वल टू जीरो पर रखना, टी इक्वल टू जीरो बेटा वेलोसिटी की वैल्यू है v naught is equals to, बेटा ये तो वन हो जाएगा, तो minus c one ten plus root fifty, बेटा बस सी टू भी था, और plus c two into minus ten plus root fifty. ठीक है बेटा, अ, ये जो माइनस सी वन है इसके मैं सी टू लिख सकता हूँ, तो मेरे पास आ गया c two into ten plus c two into root fifty minus ten into c two plus c two into root fifty should be equal to velocity, बेटा कितनी है वो वी नॉट। बेटा ये दोनों तो कैंसिल हो गई है, और सी टू की मेरे पास बेटा वेलोसिटी वैल्यू आ गई है v two upon two times of root fifty. C one की बेटा वैल्यू आ गई है v naught minus v naught upon two times of root fifty. ले बेटा सी वन सी टू दोनों आ गए, तो मेरे पास फाइनल आंसर आ गया x one equals to, x one equals to, हाँ बेटा x one equals to v naught upon two root five, v naught upon two root fifty, sorry इससे तो कॉमन ले लिया। अब बेटा ये क्या है सी टू के साथ है ना, तो ये तो बेटा e raise to power minus ten plus root fifty into t minus e raise to power minus ten minus root fifty into t. ये लीजिए बेटा, किसी भी टाइम पर बेटा पार्टिकल का जो पोजीशन होगा it will be something like this. किसी भी टाइम बेटा particle position will be like this. और जैसा कि आप देख देख सकते हो बेटा इस बात को कि t is equals to zero put करूंगा, बेटा पुट कर लेना, तो ऑफ कोर्स बेटा x इक्वल्स टू क्या आएगा, zero. T equal to zero put किया तो ये भी जीरो, ये भी zero, e raised power zero one, one minus one is बेटा ऑफ कोर्स जीरो। तो t इक्वल टू जीरो पर x equals to zero. Time tending toward infinity पर, ये बेटा टाइम टेंडिंग टुवर्ड इन्फिनिटी पर, बेटा टाइम टेंडिंग टुवर्ड इन्फिनिटी पर रूट फिफ्टी थोड़ा सेवन पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है, माइनस टेन और सेवन पॉइंट समथिंग बेटा ये थ्री पॉइंट समथिंग आ जाएगा, ठीक है, माइनस में, और ये इन्फिनिटी बेटा माइनस इन्फिनिटी बन गया, ये माइनस इन्फिनिटी बराबर नहीं है, e raise to power minus infinity zero, e raise to power minus infinity zero, तो x बेटा क्या हो जाएगा जीरो। तो t इक्वल टू जीरो पर भी बेटा x इक्वल्स टू जीरो है और टाइम टेंडिंग टुवर्ड इन्फिनिटी पर भी x इक्वल्स टू जीरो है। तो graph will be something like this. तो कहने का मतलब बेटा पहले x लगातार बढ़ेगा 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 बढ़ेगा, कहीं ना कहीं बेटा क्या होगा मैक्सिमम, फिर घटेगा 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 और बहुत टाइम बाद जाएगा वापस x क्या हो जाएगा zero. This is your over damping. पूरा OSCILLATION भी किया नहीं, गया और बस किस तरह से वापस आ गया बस। आप तो बल्कि बेटा हम खुद कर सकते हैं कि किस टाइम पर x कोऑर्डिनेट सबसे ज्यादा होगा। ये बेटा वो पॉइंट है जब बेटा x कोऑर्डिनेट सबसे ज्यादा होगा। किस टाइम पर अगर x कोऑर्डिनेट सबसे ज्यादा होगा, अगर ये करना है तो ऑब्वियस बात है कि जिस टाइम पर x कोऑर्डिनेट सबसे ज्यादा होगा उस टाइम पर बेटा ये वाला ब्लॉक सबसे ज्यादा आगे जा चुका होगा, तो उस टाइम पर बेटा उसकी वेलोसिटी क्या होगी जीरो। तो हम बेटा वेलोसिटी का एक्सप्रेशन तो निकाल ही चुके थे, इसी वेलोसिटी का कर देंगे जीरो, तो वो वाला टाइम भी पता लग जाएगा जब बेटा पार्टिकल का एक्स कोऑर्डिनेट सबसे ज्यादा होगा। इस बार बेटा कोई OSCILLATION वगैरह पार्टिकल नहीं किया है, बेटा सिर्फ x बढ़ा है और वापस से घटा है, एंड दैट्स इट। समझ में आ गया बेटा? ठीक है, ये बात बेटा किसकी, ओवर डैम्पिंग की। नेक्स्ट इज बेटा एक छोटा सा पॉइंट और, that is critical damping. Critical critical damping के अंदर बेटा ओनली वन रूट, सिर्फ और सिर्फ एक रूट ही आएगा। और मैं बेटा वापस से वही बोल दूं, मैं सीधा का सीधा बेटा कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन लिख दूं। कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन थी d square plus b by m into d plus बेटा of course k by m is equals to zero. बेटा थोड़ी सी मक्कारी की मैंने, वापस बेटा सिर्फ ये लिख दिया। आपके डी वन और डी टू बेटा दोनों बराबर आएंगे इस बार। क्यों बराबर आएंगे बेटा बताता हूँ। क्या रूट्स आएंगे बेटा, minus b upon two m plus minus under root of बेटा बी अपॉन टू एम का होल स्क्वायर माइनस बेटा के अपॉन एम। इस बार मैं बराबर रूट चाह रहा हूं, थोड़ा this will be equal to this, मतलब alpha square will be equal to बेटा योर ओमेगा स्क्वायर।
तो आपके पास बेटा इस बार b square upon four m square जो होगा बेटा वो के बाई एम के बराबर हो जाएगा और बी स्क्वायर की जो वैल्यू आएगी वो फोर एम के के बराबर आ जाएगी और बी की जो वैल्यू आ गई है वो बेटा मेरे पास root of four K M के बराबर आ जाएगी। And this is the case of what, critical damping. बेटा this is the case of critical damping. तो, अ, बी की वैल्यू लेस देन बेटा रूट फोर के एम हुई तो अंडर डैम्पिंग या स्मॉलर डैम्पिंग। बी की वैल्यू रूट फोर के एम से अगर ज्यादा हुई तो बेटा ओवर डैम्पिंग। दोनों के सोल्यूशन हम देख चुके हैं। बी की वैल्यू अगर बेटा मान लो कि रूट फोर के एम हुई, that is known as your क्या नाम बेटा, क्रिटिकल डैम्पिंग। इस केस में डी वन और डी टू बेटा एक ही आएगा, तो चलो मैंने उसको डी बोल दिया और उस डी की वैल्यू बेटा वैल्यू सब बच्चों को नजर आ गई बेटा, वो कितनी आ रही है, minus B upon two M या माइनस अल्फा, ये तो जीरो हो गया, ठीक है, ये दोनों बड़ा बराबर, ये तो जीरो हो गया, सिर्फ एक रूट आया बेटा minus B upon two M. और इस केस में आपके पास जो सॉल्यूशन आएगा बेटा वो आएगा x is equals to, बेटा बहुत ही सिंपल सा है, ई रेस टू पावर बेटा जो भी आपका रूट है इंटू टी। इस बार डी वन डी टू लिखने की जरूरत नहीं है, एक ही रूट है, इंटू बेटा C one T plus C two, इतना सा कहा। या फिर दूसरे शब्दों में कहूं तो ऐसा लिख सकता हूं, जो बच्चे याद करना चाहते हैं उनके हिसाब से बोलना चाहूँ, ई रेस टू पावर बेटा कौन सा रूट, बेटा इकलौता रूट है बेटा कौन सा, B upon two M into T into बेटा of course C one T plus C two. Sir C one और सी टू कैसे आएंगे बेटा, सी वन और सी टू ऑफ कोर्स ना आ जाएंगे। टी इक्वल टू जीरो पोजीशन क्या है और टी इक्वल टू जीरो पर आपकी वेलोसिटी क्या है उससे पता लग जाएगा। करना चाहे करके देख सकते हैं। जैसे मेरे पास ऐसा केस बड़ा सेम मास है ना, बड़ा, अ, टी इक्वल टू जीरो पर बड़ा मैंने पार्टिकल को एक्स इक्वल टू जीरो पर रखा हुआ है, स्प्रिंग बांध रखी है, स्प्रिंग का स्प्रिंग कांस्टेंट बड़ा आपका, अ, 200 न्यूटन पर मीटर है, बी की जो वैल्यू है बेटा वो 40, अ, न्यूटन पर मीटर पर सेकंड है, टी इक्वल टू जीरो बेटा पार्टिकल एक्स इक्वल टू जीरो पर है और सामने की तरफ बेटा मैंने वेलोसिटी को we note देख के छोड़ दिया है। इस बार क्रिटिकल डैम्पिंग में क्या होता है देखते हैं। काफी हद तक ये ओवर डैम्पिंग जैसा सही है। इसमें भी क्या होगा कि पार्टिकल जाएगा जाएगा जाएगा, रुकेगा, फिर पलट के वापस आएगा आएगा आएगा, वहीं आके रुक जाएगा, जाएगा और वहीं आके वापस रुक जाएगा, बिल्कुल ओवर डैम्पिंग जैसा सा ही मामला है। ठीक है, सुनते हैं बेटा, अगेन डी स्क्वायर प्लस बेटा B upon M D plus K upon M is equals to zero. दो रूट्स बेटा कौन से कौन से, minus B plus minus under root of बेटा क्या, B square minus four into A into C upon two. बेटा तो निपट ही गया, मेरे पास एक ही रूट आया माइनस टेन। और जब भी एक ही रूट आएगा, एक ही रूट तुम डायरेक्ट सोच सकते थे बेटा, कैसे सोच सकते थे एक ही रूट बेटा हम डायरेक्ट सोच सकते थे, क्योंकि इस बार आपके बी स्क्वायर की जो वैल्यू है वो बेटा फोर एम के के बराबर है। बी स्क्वायर बेटा चेक कर लो, वन सिक्स डबल जीरो आ रहा है, फोर टाइम्स बेटा मास कितना है टू, बेटा के कितना है दो सौ, बेटा दो सौ और ये बेटा कितना हो गया चार सौ, चार सौ, चार सौ, बेटा कितना चार सौ चार कितना हो गया सोलह सौ। बेटा ऑफकोर्स आपकी क्रिटिकल डैम्पिंग तो होनी थी। अगेन मैं आपसे बेटा डैम्पिंग कोफिशिएंट पूछूंगा तो आप बोलोगे सर डैम्पिंग कोफिशिएंट होगा ऑफ कोर्स बेटा बी अपॉन टू एम, बेटा बी अपॉन टू एम कितना आ रहा है बेटा टेन। मैं आपसे बेटा नेचुरल एंगुलर फ्रिक्वेंसी पूछूंगा बेटा वो कितना आएगा रूट के बाई एम, बेटा के कितना है, के है, के है, के है बेटा कितना दो सौ, एम बेटा कितना है टू, बेटा कितना आ गया टेन। बराबर बेटा आने थे, बराबर बेटा आने थे। मैं अगर आपसे डैम्पिंग फैक्टर पूछूंगा बेटा that of course alpha upon omega बेटा दैट टू बी ऊपर। किसी भी टाइम पर पोजीशन क्या होगी, अगर मैं आपसे ये पूछूं तो बेटा किसी भी टाइम पर आप पोजीशन कह सकते हो कि ई रेस टू पावर जो इकलौता इकलौता रूट है माइनस टेन टी, बेटा कोई दिक्कत नहीं, इकलौता रूट टेन टी है, इनटू बेटा of course C one T plus C two. C one और सी टू कैसे निकालेंगे? ऑफ कोर्स बेटा t equal to zero position zero है, t is equals to zero put करो तो x इक्वल्स टू जीरो आना चाहिए। E raise to power zero, C one into zero plus C two, यहां से मेरे पास सी टू की तो वैल्यू आ गई है जीरो। ले बेटा x आ गया है मेरे पास C one t into e raise to power minus ten t. Sir अभी भी एक अननोन है, सी वन सर उसको उड़ा दोगे, मैं बिल्कुल उड़ा दूंगा। टी इक्वल टू जीरो मुझे वेलोसिटी भी पता है, velocity will be of course बेटा d x upon d t, C one बेटा बाहर, टी का कोएफिशिएंट बेटा one, e raise to power minus ten t minus बेटा इसका डिफरेंशिएशन, टी को बेटा वैसा का वैसा, e raise to power minus ten t का डिफरेंशिएशन आएगा e raise to power minus ten t into बेटा minus ten. T equal to zero पटकना बेटा, टी इक्वल टू जीरो पटका तो वेलोसिटी है v naught C one, t equal to zero तो मेरे पास ये आ गया one, t equal to zero बेटा ये निपट गया, और सी वन की बेटा मेरे पास वैल्यू आ गई है बेटा कितनी we not. Calculation बेटा चेक कर लेना, किसी भी टाइम पर बेटा पार्टिकल के पास पोजीशन पता लग गई है कि x is equals to ten t, sorry बेटा we not T, बेटा सी वन की वैल्यू we not आ गई है into e raise to power minus ten t.
ये ले बेटा, किसी भी टाइम पर बेटा पार्टिकल की पोजीशन आ गई है बेटा क्या, v naught t into e raise to power बेटा माइनस टेन। ये बेटा किसी भी टाइम पर पार्टिकल की पोजीशन है। जैसा कि आप देख सकते हो बेटा पोजीशन वर्सेस टाइम की अगर मैं बात करूं तो t is equals to zero पर तो बेटा ये टर्म जीरो, तो बेटा ऑफ कोर्स आपका x इक्वल्स टू जीरो। शुरुआत में बेटा t की वैल्यू छोटी होगी तो ये वाला फैक्टर तो बेटा बहुत बड़ा नहीं होगा, लेकिन उस टाइम बेटा पोजीशन जो होगी एक तरह से लीनियरली टाइप वेरी करेगी, तो graph will be something like this. फिर उसके बाद तुम जानते हो बेटा बाद जैसे जैसे टी बढ़ेगा इसका फैक्टर लगातार बढ़ता जाएगा। इट कैन बी रिटन एज बेटा v naught t upon e raise to power ten t. बेटा इतनी लिमिट्स तो हमको आती है कि टाइम जब खूब बड़ा हो जाएगा तो it will be something like infinite upon infinite, but e raise to power ten t will be very very large as compare to t. थोड़ा इसको जैसे कैंसिल करूंगा नीचे इनफाइनाइट बच जाएगा, और नीचे अगर इनफाइनाइट बच जाएगा तो ऑफ कोर्स बेटा उस टाइम पर बेटा उस टाइम पर आपकी पोजीशन बेटा वापस से क्या हो जाएगी, जीरो। बेटा graph will be something like this. तो t इक्वल टू जीरो पर भी पोजीशन जीरो है, टाइम टेंडिंग टुवर्ड इन्फिनिटी पर पोजीशन जीरो। मैं एक छोटी सी बात और बोलता हूँ बेटा, यहाँ पर कहीं ना कहीं बीच में आपका एक्स कोऑर्डिनेट मैक्सिमम होगा। बच्चे बोलेंगे हाँ सर इस टाइम पर मेरा एक्स कोऑर्डिनेट मैक्सिमम है। एक्स कोऑर्डिनेट मैक्सिमम का अर्थ मेरा बच्चा जानता है कि उस टाइम ब्लॉक गया होगा, गया होगा, गया होगा, रुक गया होगा, फिर पलटा होगा। तो जिस टाइम पलटा होगा उस टाइम वेलोसिटी रही होगी जीरो। वेलोसिटी की अगर मैं बात करूं बेटा तुम जानते हो कि velocity is dx by D T. बेटा we not को बाहर निकाल लो, अंदर वाले टर्म को डिफरेंशिएट करो, बेटा अंदर वाले टर्म का डिफरेंशिएशन आएगा e raise to power minus ten t minus ten into t into e raise to power minus ten t. ये बेटा मेरे पास किसी भी टाइम पर वेलोसिटी है, किसी न किसी टाइम पर वेलोसिटी क्या होगी, जीरो। इस वेलोसिटी को अगर मैंने जीरो किया तो एक रूट थोड़ा डायरेक्ट दिख रहा है, time tending toward infinity, time tending toward infinity पर बेटा ये भी जीरो हो जाएगा और ये भी जीरो हो जाएगा। टाइम टेंडिंग टुवर्ड इन्फिनिटी पर तो वेलोसिटी जीरो होनी है क्योंकि बेटा ब्लॉक जाकर वापस टाइम टेंडिंग टुवर्ड इन्फिनिटी वापस आ जाएगा। देन बीच में एक ऐसा टाइम और होगा जब ये जीरो हो जाएगा। कब? जब e raise to power minus ten t will be equal to ten t into e raise to power minus ten t. बेटा ये दोनों कैंसिल और टाइम की बेटा वैल्यू आ जाएगी पॉइंट वन सेकेंड। तो जब पॉइंट वन सेकेंड्स होंगे उस टाइम पर हमारे इस ब्लॉक की वेलोसिटी जीरो होगी और उस टाइम पर आपका एक्स कोऑर्डिनेट सबसे ज्यादा होगा।
ये एक्स कोऑर्डिनेट मैक्सिमम कितना होगा हम निकाल भी सकते हैं बेटा, that will be x equal to ten, sorry v naught into t, बेटा टी ऑफ कोर्स पॉइंट वन लिख दो या बेटा टेन बाई टेन लिख दो, into e raise to power बेटा क्या माइनस वन, तो that is v naught upon ten e. ले बेटा जिस टाइम पर आपका एक्स कोऑर्डिनेट सबसे ज्यादा होगा वो टाइम होगा पॉइंट वन सेकेंड, और उस टाइम पर एक्स कोऑर्डिनेट की मैक्सिमम वैल्यू होगी बेटा वी नॉट अपॉन टेन। ठीक है बच्चों, this is the case of critical damping. तो अब जैसा आप देख पा रहे हो बेटा, क्रिटिकल डैम्पिंग और ओवर डैम्पिंग काफी हद तक एक जैसे सही है, हालांकि हमेशा ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बेटा आपका अंडर डैम्पिंग रहेगी रहेगी। ठीक है, एक दो बेटा छोटे छोटे सवाल पूछ लेता हूँ, ये वाले सवाल बेटा एरोडोम में है, हालांकि मैं ना पढ़ाता तब भी बेटा ये वाला सवाल आप कर लेते, लेकिन ठीक है बेटा लिखे मैं तो मैं कर देता हूँ। एक पार्टिकल है बेटा, वो इस तरह से DAMPED OSCILLATION टाइप कर रहा है, एम्पलीट्यूड उसका लगातार एक्सपोनेंशियली घट रहा है और फिर वो OSCILLATION तो लगातार कर ही रहा है। ये साइन ओमेगा टी बार बार बता रहा है कि x coordinate plus minus plus minus लगातार वेरी करता जाएगा, लेकिन एम्पलीट्यूड लगातार एक्सपोनेंशियली घट रहा है। पार्टिकल का जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो इस फंक्शन से वेरी कर रहा है। Find oscillation amplitude and velocity at t equal to zero. मुझसे पहला वाला सवाल पूछ रखा है कि OSCILLATION का एम्पलीट्यूड बताओ टी इक्वल टू जीरो पर। बड़ा साफ साफ दिख रहा है कि ये एम्पलीट्यूड है। टी इक्वल टू जीरो पर एम्पलीट्यूड की वैल्यू सब बच्चों को नजर आ गई होगी A naught e raise to power zero, बेटा that comes out to be A naught, कोई दिक्कत नहीं इसमें। टी इक्वल टू जीरो मुझसे वेलोसिटी पूछी गई है बेटा, वेलोसिटी पूछी गई है तो दैट इज ऑफ कोर्स बेटा क्या d x by d t करना इसको डिफरेंशिएट, ए नॉट तो बेटा कांस्टेंट आ गया, बाहर आ गया। E raise to power minus beta t का डिफरेंशियल होगा e raise to power minus beta t into omega times cos of omega t minus beta times e raise to power minus beta t into बेटा व्हाट साइन ओमेगा टी। ये बेटा किसी भी टाइम पर आपके पास वेलोसिटी मुझे शुरुआत वाली चाहिए, शुरुआत वाली चाहिए तो टी इक्वल टू जीरो पटक दो बेटा, टी इक्वल टू जीरो पटका तो बेटा ये हो गया वन, ये हो गया ओमेगा, कॉस जीरो बेटा कितना होता है वन माइनस बेटा ये तो जीरो हो ही गया तो वो लिखने की जरूरत ही नहीं बेटा, ठीक है। तो मेरे पास हो गया that is equals to A naught into omega. तो टी इक्वल टू जीरो बेटा velocity will be of course A naught into omega. The moment at which particle reaches the extreme position, बेटा किस, सॉरी द मोमेंट्स, इसका हो सकता है बेटा एक्सट्रीम पोजीशन पर पार्टिकल एक बार नहीं कई बार पहुंचे। हाँ वो, वो बात अलग है कि पहली बार जो एक्सट्रीम पोजीशन होगी वो दूर होगी, अगली बार जो एक्सट्रीम पोजीशन होगी वो नजदीक होगी, अगली बार होगी थोड़ी और नजदीक होगी, अगली बार होगी और नजदीक होगी। तो एक्सट्रीम पोजीशन पर बार बार पहुंचेगा, लेकिन वो एक्सट्रीम पोजीशन हर बार सेम नहीं होगी। एक्सट्रीम पोजीशन पर तब पहुंचेगा जब बेटा वेलोसिटी क्या हो जाएगी जीरो, तो वेलोसिटी को जीरो कर दो। नहीं, पार्टिकल चलते चलते एक्सट्रीम पहुंचा, फिर पलट के वापस आया, तो पहले वेलोसिटी पॉजिटिव थी, बाद में वेलोसिटी नेगेटिव है, तो उस इंस्टेंट पर वेलोसिटी आपकी जीरो है, तो वेलोसिटी आप जीरो कर दो बेटा। वेलोसिटी जीरो करने के लिए e raise to power minus beta t into omega into cos of omega t should be equal to Beta times e raise to power minus beta t into sine omega t. बेटा e raise to power minus beta t, e raise to power minus beta t तो क्या हो गया, कैंसिल, और मेरे पास आ गया है tan of omega t is equals to omega upon beta. ठीक है ना, tan of omega t is equals to omega upon beta. तो बेटा मेरे पास ओमेगा टी की वैल्यू आ गई है tan inverse of omega upon beta. ठीक है बेटा, हालाँकि आप जानते हो कि tan of समथिंग बेटा कोई वैल्यू आ गई है, वो वैल्यू वैल्यू इस एंगल पर तो आएगी आएगी, प्लस एन पाई पर भी आएगी, एन की कोई भी इंटीजर, टी की बेटा वैल्यू आ जाएगी अब वन अपॉन ओमेगा कर देना। ये आपके वो मोमेंट्स आ गए, मोमेंट्स बेटा इसलिए कि मुझे एक टाइम नहीं पूछा, बहुत सारे टाइम पूछा, तो वो सारे टाइम के पास आ गए। सिंपल से बेटा एक सवाल और है, इसमें बेटा कोई टॉर्शनल OSCILLATION कर रहा है, बेटा कोई पार्टिकल है वैसे लगातार यूँ टॉर्शनल OSCILLATION कर रहा है, लेकिन डैम्पिंग है, इस कारण से वो पहली बार ज़्यादा एंगल जाता है, फिर कम जाता है, फिर कम जाता है, फिर कम जाता है, फिर कम जाता है। सिंपल सा सवाल है, मेरे ख्याल से आप खुद ही कर लोगे। किसी भी टाइम पर एंगल इज अगेन बेटा इरोडो का सवाल है, theta is equal to theta naught e raise to power minus beta t into cos of omega t. पिछले सवाल जैसा सही है, बस पिछले सवाल में ऑफकोर्स पोजीशन थी, बेटा इस बार आपका एंगल आ गया। मुझसे पूछा है कि एंगुलर वेलोसिटी और एंगुलर एक्सेलरेशन क्या होंगे टी इक्वल टू जीरो पर, बेटा कर देना उसको डिफरेंशिएट। ठीक है, अगला पूछ रहा है time at which the angular velocity will becomes maximum. बेटा एंगुलर वेलोसिटी मैक्सिमम तब होगी जब एंगुलर एक्सेलरेशन क्या होगा, जीरो। तो जो आपने एंगुलर एक्सेलरेशन निकाल रखा उसको जीरो कर देना। तो ये थीटा है बेटा, इसको एक बार डिफरेंशिएट करोगे तो एंगुलर वेलोसिटी, उसको एक बार और डिफरेंशिएट करोगे एंगुलर एक्सेलरेशन। अगले में पूछ रखा है कि एंगुलर वेलोसिटी मैक्सिमम कब होगी, जब बेटा आपने एंगुलर एक्सेलरेशन निकाल रखा उसको आप जीरो कर देंगे। तो मैं नहीं कर रहा इस सवाल को, इजी सा सवाल है बेटा, मैं तो सिर्फ उसे बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि डैम्पिंग पर किस तरह के सवाल इरोडोव के अंदर है। आसान आसान सिंपल सवाल है, मैंने जितनी थ्योरी पढ़ा रखी है that is more than enough. Forced oscillation थोड़ा सा बच गया है, वो मैं मंडे तक आपको भेजता हूँ। ठीक है, चलिए फिर भी कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी हो तो बेटा मैसेज कर देना। ठीक है, बाय।